नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक नए और फ्रेस वीडियो में दोस्तों आज हम आपको पांच फर्मूले के साथ दाद, खाज, खुजली दिना आए चाहे कितना भी प्यूराना हो आप पांच फर्मूलों का अगर जो उपयोग कर लेते हैं तो आपके दाद, खाज, खुजली समस्या बहुती असानी से और बहुती जल्द ठीक हो जाती है तो दोस्तों आए जानते हैं इस पांच फर्मूले के बारे में तो दोस्तों अगर जो आप दाद, खाज, खुजली से परिशान है और दाद, खाज, खुजली आपके ठीक नहीं हो पा रही है तो दोस्तों इस पांच फर्मूले का इस्तिमाल एक बार जरूर कर रहे और इसका गरांटी के साथ 100% लिख के साथ देता हूँ जो आपके दाद, खाज, खुजली की समस्या बहुती जल्द और बहुती अच्छी तरह से ठीक हो जाती है दोस्तों दाद, खाज, खुजली एक ऐसी फंगल इंफ्यक्शन एक ऐसी समस्या है जो लोग दवा का रते का रते ठक जाते हैं और उनका दाद खाज खुजली ठीक नहीं हो पाती है तो दोस्तों मातर एक बार हमारे फर्मूले का उप्योग करें और आप अपने दाद खाज खुजली की समस्य से निजात पाए ले दोस्तों दाद खाज खुजली बहुती भैंकर से भैंकर हो तो आप इस फर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों इस फर्मूले में सबसे पहले IT Mac 200 mg कैपसुल है जो इट्रो कोनाजल कैपसुल है जो मैक लोडस की आती है इसका अहम भूमिका है उसके बाद से दोस्तों है निवफोर्स 400 mg जो मैनकाइंड की आती है इसका कॉमपोजिशन है फ्लुकोनाजल टबलेट आई पी और उसके बाद दोस्तों अहम भूमिका है लुली कोनाजल क्रीम लुली किंग जो लाइफ कम की आती है और उसके बाद है दोस्तों सैट्री टबलेट जो आपको इचिंग रेडनेस को ठीक करती है और उसके बाद से इसमें एक हम एंटिबाइटिक यूज किये हैं जिसका नाम है रॉक्सिड एक सो पचास एमजी जिसका कमपोजिशन है रॉक्सिजी त्रुमाइशीन और इसका क खाने के डोज के बारे में जानेंगे तो इसका डोज है रॉक्सिड डेड़ सो एमजी का एक गोली सुबह और साम लूली किंग क्रिम को फंगल जगा को साफ पानी से धोके और इसको सुबह साम लगाएं और उसके बाद से सैट्री टबलेट को एक एक गोली रोज खाएं औ यू फ़रसे 400 म्जी टबलेट को सब्ता अमें एक गोल लें और उसके बाद से आई टी मेक 200 एमजी केपसूल को एक एक गोली लें ्से पह факएं दोस्तो ए हमने डोज बता है सब अड़ डोज दोस्तो तो कि आई टीम में कैपसूल सो एम जी में जाती है जो बच्चों को दिया जाता है दोस्तों इस सब फर्मुला आप अपने नजदी की डॉक्टर या रजिस्टर्ड मेडिकल एस्टोर या फार्माशिस्ट के स्वहयोग से करें दोस्तों आप अपने मन से नल लें दोस्तों एक ऐ ऐसा ही फर्मुला है जो पुराने से पुराने दाद, खाज, खुजली, दिनाई को बहुती अच्छी तरह से और बहुती बढ़िया से ठीक कर देती है मात्र आप इसका तीन से चार दिन यूज करें दोस्तों अगर आप इसको यूज कर रहे हैं तो आपको कुछ परेशानी हो सकती है जैसे इचिंग, रेडनेस, बोमेटिंग, लूज मोशन तो दोस्तों आप अपनी डॉक्टर से जरूर सला लेकर ही करें दोस्तों अगर जो यह जनकारी आप सभी को अच्छी लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपन जयक करें दोस्तों आप है करें चैनल चैनल को सहे करें के करें उन्हाईब कर पूच्छी से वीडियो करें चैनल करता है किरूपने है कन हमाता रिवीडिक र header चैनल कर योरी होुँसितों दूस्तों इंच उनल इंचित्स रिरूग् जाएल ठावा करदाउ जानल करादानल